कि प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल लाइक कामेंट इन हिट बेल आइकान हलो स्टुडेंट्स मैसेल दीपक यादो और स्वागत करता हूं आप सबको आपके ही यूटूब चैनल सिख्षड़ करेंगे पर आज इस वीडियो में हम स्टेंडर्ड सिख्ष का विकास मैथमेटि सब्सक्राइब करेंगे पार्ट वन तो स्टाइट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो या फिर अभी तक आपने चैनल को नई सब्सक्राइब किया प्लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लिजिए जिससे आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहेगा त से स्टाइट करते हम पार्ट वन में आपको फिलिंदा ब्लैंक्स दिया गया तो देखो इसमें आपको क्वेस्टेन नंबर वन करके दिया गया 20 जो है यह 4 का कितना टाइम्स होगा या फिर किसका 4 टाइमस है तो देखो आपको 4 का टेबल बोलना है 20 जब तक आएगा तो आ टाइमस किसका है 4 का ट्लियर वैयर नाव 36 लगया Olify 86 ट्रेश टैब्स्दुना टाइमस नहीं से 30 सिक तो 9 का टेबल बोलना आपको कितना टीनघ्र टाइम में आये वह तो आपका अंसर हो जाएगा तो 9 का टेबल बोलोगे तो आपका यहां पे 94 जा क्या होता है 36 तो यहां पे आपका हो जाएगा फॉर प्लियर क्वेस्टिन नमबर डू नाव थाड में देखो दर रेशियो आफ एट तो ट्वेल इन दा सिंपलेश्ट फॉर्म इस डैस आपको एट एंड ट्यूल का रेशियों करना है फिर इसको सिंपलेश्ट फॉर्म में ड्राइट करना है तो 8 गाइट अब देखो चैबल हमसे कट करना होता है पॉर टू जाएट एट एट एड फ़ूं तो है 2 गाया टु बाइट इसको हम इस तरह से रेशियों के फॉर्म में लिख सकत तो देखो आपको ratio find करना है, दोनों का unit same है, इसलिए हम इसका ratio find कर सकते हैं, तो 15 and 20 का ratio find करना है, तो आप क्या लिखोगे, 15 divided by 20, अब इन दोनों को cut करो, दोनों में किसका table आजाएगा, common, 5 का, 5 3 जा 15 and 5 4 जा 20, तो आपका answer आजाएगा 3 by 4, अब इसको आप ratio में लिख दो इ नहीं कटेगा, next question, question number 5, question number 5 में दिया गया है, the numbers 25, 4 dash are in proportion, देखो 2 and 5 proportion में है, तो यह 4 and दूसरा कौन सा number होगा, तो देखो यह 2 by 5 and यहाँ पे है 4, upon में हमें कुछ लाना है, तो आप देख रहो, यहाँ पे 2 था तो इसका double हो गया, कितना हो गया, 4, मतलब 2 का multiply किया, उपर किया, तो नीचे भी करना पड़ेगा, हमें, तो यहाँ पे 2, 2, 4 हो गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 5, 2, 10, तो 4 by 10, यह दोनों रेशियो में तभी होगे, तो यहाँ पे answer क्या जाएगा, 10, next, 6, 7, और क्या है 18, दूसरा कौन सा number है, 6, 7 क्या है, proportion में है, तो दूसरा 18, and upon में क्या आएगा, आपको चेक करना है, तो इन दोनों को हम equal में लिख देते हैं, या फिर आप यहाँ रख के चेक कर सकते हो, या फिर direct option वाला है, तो आप देखो, 6 में किस से multiply करोगे, तो 3, यहाँ पे 18 आएगा, तो आपको पता है, 3 से, तो उपर किया, तो नीचे भ होगा, 21, तो यहाँ पे आपका जाएगा, 21, next, question number 7, two quantities can be compared, only if they are expressed in the same dash, दो quantity को हम तभी compare कर सकते हैं, जब वे क्या हो, express किये गये हो, किसमें, same, को इसमें, unit, अगर वो, same unit में, express किये गये हो, तभी हम compare कर सकते हैं, next, the simplest form of 18 by 30, is dash, हमें इसका simplest form find करना है, 18 by 30 का, तो आपको same table बोलना है, तो देखो, same आपको, अगर आप यहाँ पे 3 का table बोलोग, दोनों में जाएगा, cut करो, यहाँ पे 3 6 आ, यहाँ पे 18, next, 3 10 जा 30, तो 6 by 10 आया, again 2 से कटेगा, now 2 3 जा 6, and 2 5 जा 10, तो क्या answer आगे, आपका यहाँ पे 3 by 5, तो इसका यह simplest form होगा, next, यहाँ पे, आपको दियागा question number 9 में, 8 by 20 is equal to dash, यहाँ पे box बनाया है, divided by 30 है, clear, अब देखो, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे answer लाना है, यहाँ पे 30 आया, तो यहाँ पे क्या आयागा, तो हम इसको इस तरह से कर सकते हैं, 8 by 20 है, यहाँ पे box है, उसको हम x consider कर लेंगे, और divide by क्या हो जाएगा 30, x find करना है, तो इसको सामने भेज़ दो, तो divide में, multiply में, 8 into 30, divided by 20 is equal to x, 0 से 0 कट गया, 2 से 1 कट को दो, 2 4 जा, 8, now 4 and 3 बचा, तो क्या जाएगा, 4 3 जा, 12 is equal to x, तो x की value कितनी आई, 12, तो यहाँ आपका answer हो जाएगा, same यहाँ पे भी, जहाँ पे box ह तो उसको x से ले लेना है, question number 10 में, तो x divided by क्या हो जाएगा, 28 is equal to 18 by 21, now, अब x find करना है, तो इसको सामने भेज़ दो, x is equal to 18, then multiply by 28, then divided by 21, अब आप दोनों को कट करो, तो देखो, यहाँ पे आप 7 से कट कर सकते हो, 7 4 जा 28, and 7 3 जा क्या हो जाएगा, 21, next 3 से कट करो, 3 जा 3, 3 6 जा 18, तो क्या बचा है, यहाँ पर 6 into 4 divided by 1 मतलब, सेम आएगा answer, तो 64 जा, 24, तो answer क्या आजाएगा, आपका यहाँ पर, 24, question number 10 हो गया, question number 11 देखते है, question number 11 बोला है, the method in which we first find the value of one unit, and then the value of the required number of unit is known as death, देखो, ऐसा method, जिसमें हम क्या करते हैं, first of all हम क्या find करते हैं, first find the value of one unit, हम एक unit का value find करते हैं, then, जब मालो value जिसकी required होती है, number of unit का, तो उसको हम find, तो इसको हम क्या बोलते हैं, आपका आएगा, unitary method क्या आएगा, unitary method, इस method को हम ऐसा बोलते है, unitary method, next, question number 12 है, the ratio of rupees 100 to 100, 100 and 100 का ratio find करोगे, तो क्या आएगा, आपका, देखो, 100 divided by 100, 100, 100, 100 बंजा, 100 and 100 बंजा, 100, तो क्या बचा, one by one, मतलब one is two, one, इनका ratio क्या आया, one is two, one, same number हो, तो उनका, one is two, one आता है, clear, तो question number one के complete हो गया, now question number two देखते हैं, question number two में बोला गया है, complete the following statement, that means यह भी आपको fill in the blanks दिया गया है, and आपको बस यहाँ पर options दिये गये, one, two, three, bracket में दिये गये हैं, तो question number one इसमें, if A is twenty times B, अगर A जो है, यह क्या है, ब का twenty time है, then what is the ratio of B to A, then आपको B to A का ratio यहाँ पर find करना है, तो देखो, A बोला गया है, A क्या है, twenty times B है, ठीक है, इस तरह से, अब हमें यहाँ पर B to A का ratio find करना है, if A is twenty times B, ठीक है एक्या है 20 टायम है एका दिन हमें बी टू एका रेसियो करना घाल टो बी टू एक कर लेते हैं यहाँ पर 20 भी हो जाएगा ना लो बी की वाइभलू ऑफ टू गी तो यहांत्यों यहां से बी से एक जाएगा क्या बचेगा 1oro am bunları 20 को क्या लिख सकते हो 1 इस्टू 20 तो आपका वांसर कौन सा आजाएगा यह वाला वन इस टू 20 ओके नेक्स्ट क्वेस्टन नमबर टू इसमें फिप्ट पार्ट और 40 इस आपका फिप्ट पार्ट आपको बताना है 40 का तो सिंपल है आप 5 का टेबल बोल दो जितना टाइम आ जाएगा वह आपका अंसर हो 42 पैसे to 35 पैसे आपको 42 & 35 पैसे का रेशियो देखो दोनों का यूनिट सेम है तो यहां पर रेशियो फाइंड कर सकते हो तो 42 by 35 सेम टेबल आपको बोलना है ठीक है सेबन का टेबल आप बोल सकते हो दोनों में जाएगा सेबन सिक्जा 42 & 75 जा 35 क्या बचा 6 by 5 तो 6 by 5 को 6 इस टू 5 क्लियर यह वाला आपका अंसर नेक्स्ट क्वेस्चन नमबर फॉर दा रेशियो ओफ 15 लीटर टू 20 लीटर आपको 15 लीटर से और 20 लीटर का रेशियो यहां पर फाइंड करना है तो दोनों देखो आप लीटर में दिये गए हैं दोनों के दोनु वैल्यू कैसी है सेम यहां पर इनका यूनिट सेम है तो आप यहां पर इस तरह से कर सकते हो देखो 15 divided by 20 लिखो टेबल अब देखो दोनों में किसका जाएगा 5 का 5 3 जा 15 5 4 जा 20 तो क्या आ गया 4 by 3 by 4 इसको हम क्या लिख सकते हैं 3 is to 4 इस तरह से रेशियो में तो यह आपका ओप्सन आ जाएगा 3 is to 4 next question question number आपका 5 the ratio of 250 ml to 2 liter is dash अब इन दोनों का जो यूनिट है वो डिफ्रेंट इफ्रेंट है इसका हम रहे रेशियो कैसे find करेंगे तो ऐसे 250 ml लिखो divided by 20 लीटर इन दोनों में से किसी एक को आपको चेंज करना पड़ेगा तो हम यह वाले को चेंज कर लेते हैं इसको भ 1000 तो 20 है तो यहां पर 20 को 1000 से मल्टिप्लाइ कर दो ABML सेम यूनिट हो गया अब आप कट कर सकते हो तो 10 से 10 कट गया ठीक है तो क्या बचा 25 by 20 into 100 ना अब आप इसको कट करो 25 25 25 क्या होता है 100 यहां पर ऊपर बचा एन 20 को 4 से मल्टिप्लाइ कर दोगे तो क्या आ जाएगा यह बाय यहां पर 80 जाए और यहां पर ट्वैट अगया टूलट दिए तो आप यहां पर टूलट लिटर लिखो तो टू के उल्टिप्लाइब होगा क्लियर तो क्या हो जाएगा यहां लौट यूज दूला एट कि गो चोगा त defeat बाकट यूद जाए गा 1 लिख फॉर गांज स इसका अंसर यहां पर इस तरह से नेक्स्ट क्वेस्टन नमबर 6 देखो नमबर 6 में 2 इस टू 3 & 4 इस टू डैस आपको करना है तो इस तरह से आपको दिया गया है 2 by 3 is equal to दोनों रेशियो में होंगे तो क्या आना चाहिए यहां पर है तो अपन में कुछ आना चाहिए यहीं हमें अपन वाला इसको हमें x कांसिडर कर लेते हैं तो इस चोप देखो इधर मल्टिप्लाइख कर दो क्योंकि एक्स फाइंड करना तो एक सुपर आ गया फ्लेर अब एक सूपर टू 14 मीटर इस त्री बाइटू तो यहां पर आपको डिया नूम्रेटर वाली वेल्यू फाइंड करनी है इस तरह से रेशियो ऑफ डैस मतलब इसको मैं एक्स ले लेता हूं आइड इस टू किया है फौर्टीन ए रहा अब इसका कितना आया थ्री बाइटू इस तरह से लिक्षा दो अब एकश्ण कर लो तो यहका सब्सकी तो इसकेसाथ म divided between Ram and Sam in the ratio 5-3 अगर हम क्या करें 40 रूपीज को डिवाइड कर दें Ram and Sam के बीच में 5-3 के बीज में तो स्याम को कितना मिलेगा यह हमें बताना है तो सबसे पहले आपको क्या कर रहा है यहां पर देखो यह जो है 5-3 अगर हम इसके साथ यहां पर multiply कर दें तो question number 8 में आप देख रहे हो कि अगर हम इसके साथ multiply कर दें और जो आएगा उसको हमनसर यहां पर find कर लेंगे तो देखो इसको हमें divide करना है राम एंड स्याम के बीच में एक राम है एक स्याम है तो इन दोनों का यहां पर देखो इंदर रिशयो और हने इंदर रीओ 553 द फाइब चुट सतो मतलब 50 में से क्या है यहां पर 40 का वाइप पार्ट किसको मिलना चाहिए इसको टोटल कितना पार्ट हो जाएगा एट पार्ट ना एक फाइप उनको मिला थ्री इनको मिले टोटल एट पार्ट हो गया ठीक है अब एट पार्ट में से किसको 40 पार्ट राम और सुरी 5 पार्ट राम को मिला फाइब कितने में से एट में से कितने रूपीस और 40 रूपीज का योज़ा है यहां 40 ना 55 5 पार्ट ना गया 25 रूपी टे को हो गया अब 25 इन का आ गया तो 25 तो किसका हो जाएगा यहां पर स्याम का हो जाएगा तो यहां पर आजाएगा आपका अंसर 15 नेक्स्ट क्वेस्टिन नम्बर नाइन 60 by 80 is written in the lowest term as dash तो इसको देखो पहले आप तो 60 by 80 को आप सोल कर लो 80 तो जीरो सी जीरो कट गया 6 by 8 बचा अब इसको भी काट देते हैं टू का टेवल जाएगा दोनों में टू 3 जा 6 टू 4 जा 8 तो गंसर क्या आ गया 3 by 4 तो यह वाला आपका ओप्सन नेक्स्ट क्वेस्ट नम्बर टेन क्वेस्टन नम्बर टेन में आपको क्या दिया गया 3 is to 4 and 9 is to dash हमें find करना है तो देखो 3 by 4 इसको हम ले लेते हैं then is equal to 9 by यहाँ पे कुछ नहीं है तो x अब x को इधर multiply करो तो x हो गया तो यहाँ पे 4 इसके multiply में हो जाएगा 9 into 4 और 3 यहाँ divide में आ जाएगा 3 3 बन जा 3 3 3 जा 9 and 4 3 जा क्या हो जाएगा आपका 12 यहीं आपका अंसर हो जाएगा तो अंसर आ जाएगा 12 next है 1 is dash is equal to 7 is to 72 इसको हमें find करना है सेम इसके जैसा तो 1 by यहाँ पे जो find करना उसको एक्स ले लिया is equal to 8 by क्या हो जाएगा 72 अब एक्स को इधर कर दो यहाँ पे तो देखो यह फिर आप इसको उल्टा लिख दो तो उल्टा लिखो तो क्या हो जाएगा एक्स लाइवन इसको भी उल्टा करना पड़ेगा 72 by 8 ठीक है नाव अब देखो वन कुसे हो करोगे तो सेम आएगा तो यक्स हो गए अब एट बन जा एट एट नाइन जाके आओ जाएगा 72 तो 9 by 1 मतलब 9 तो अंसर क्या आजाएगा आपका यहां पे नाइन ठीक है नेक्स कोस्ट 56 रुपीज जोग फॉर डजन वन डजन में कितना आते हैं 12 तो फॉर डजन में यहां पे आपका कोस्ट हुआ 5610 11 कोस्ट औarten टा तो ठीक है तो यहां पर देखो फॉर ड में SU फ इसेन में कितना आएगा यहां तो इसका, इसके साथ multiply 3 into 56, then divided by 4 आता है, now cut कर दो, 4 बन जाब 4, तो 4 बन जाब 4, 4 फोर जाब 16, तो यहाँ पर आएगा 14, 14 का 3 के साथ आप multiply कर दो, तो 14 3 जा क्या होता है, 42, तो यह answer आएगा आपका, rupees 42, ओके student, तो यहाँ पर हमारा question number 3 तक complete होता है, now, next question number 3 को हम next page से करते है, okay student, तो question number 2 तक हमारा complete हो गया था, question number 3 देखते हैं, page number 90 पे, तो question number 3 में आपको यहाँ पर options वाले दिये गया है, फिलिम तर ब्लैंक से, ठीक है, चार options दिये गया है, उसमें से हमें select करना है, तो first question बोला गया है, the ratio of 60 पैसे to 2 rupees, आपको 60 पैसे and 2 rupees का ratio find करना है, तो इनहाँ पर rupees है, यहाँ पर पैसे, इनका unit हमें same करना पड़ेगा, तो ratio is equal to, देखो, 60 पैसे divided by 2 rupees, तो 60 इसको पैसे में ही रहने देते हैं, इसको change कर लेते हैं, 1 rupees में 100 पैसे, तो 2 rupees में क्या होगा, 2 into 100, तो यहाँ पर देखो, यह भी पैसे में आ गया, अब हम इसको cut कर सकते हैं, 1 0 से 1 0 cut गया, तो 6 by क्या बचा, 2 into 10 बचा, इसको हम cut कर देते हैं, 2 1 0 2, 2 3 0 6 क्या बचा, 3 by 10, तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, 3 is to 10, तो आप का अंसर कहाँ पर है, यह रहा, C वाला option आएगा, 3 is to 10, next question, question number 2, 12 ballpens cost 60 rupees, देखो, 12 जो ballpen है, वो 60 rupees की आ रही है, तो 5 ballpen का cost हमें यहाँ पर बताना है, तो इसको आप इस तरह से करोगे, देखो, यहाँ पर, तो 12 ballpen का cost कितना था, 12 ballpen का cost था, 60 rupees, then, हमारे पास 5 का find करना है, तो 5 का कितना होगा, question marks, अब इसमें हम cross multiply करते हैं, तो एवाला multiply इसके साथ, जो आपके पास है यहाँ पर, इसका हम multiply कर देंगे सामने के साथ, तो 5 into a हो जाएगा 60, then, divided by आपका हो जाएगा 12, ठीके, अब इसको cut कर दो, 12, 1, 12, 12, 5, जा क्या होता है, यहाँ पर 60, तो 5 into 5, that is 25, तो 5 pen का price कितना हो जाएगा, आपका 25 रूपीज, डी वाला option आजाएगा, next, question number 3, 7 is dash 28, तो 7 क्या है, यहाँ पर आपको option दिया गया, 4th time है, क्या 28 का, तो देखो, 7, 7, 7, 2, 14, 7, 3, 21, 7, 4, 20, yes, यह क्या है, 4 time, 7 is 4 times, क्या आजाएगा, आपका यहाँ पर, 4 times, 28, तो यहाँ पर है, नहीं, 4 time नहीं, क्या लिखते हैं, हम इसको 4th part लिखते हैं, 4th time नहीं होगा, इसका, 7 नहीं है, जो 7 है, यह आपका, यह क्या है, 28 का, 4 time नहीं है, क्या है, 4th part है, तो यह आपका अंसर यह वाला आना ची, इन दोनों में confused नहीं होना है, आपको, तो अंसर आपका भी मतलब, 4th part आजाएगा, 4th part और 20 कर 4th part है, क्लियर, तो यह लिख होगे, next, question number 4, question number 4 में आपको दिया गया, if 50 chocolates are distributed between Priya and Dheera's in the ratio of 2 is to 3, then Priya will get dash chocolate, तो आपको देखो, यह जो है Priya को मिलीगा यह वाला, और यह जो है किसको Dheera's को, तो हमें Priya का chocolate find करना है, तो 50 chocolate distribute करना है, तो total ratio कितना होगा, इन दोनों को add कर दो, 3 to 5, ठीक है, 5 part में से, कितना part Priya को मिल रहा है, 2 part, तो 2 by 5 part मिलेगा, मतलब 2 part 5 में से मिला Priya को, और कितने chocolate का distribution करना है, 50's का, तो उससे multiply कर दो, now cut करो, 5, 10 जा 50, 10 का multiply 2 से, तो क्या हो जाएगा, 10 to the 20 chocolates मिलेगा Priya को, and 30 chocolate मिलेगा, rest of Dheera's को, next question number 5, 3 is to 4 and dash are equivalent ratio, इसमें 3 is to 4, और dash हम यहां पर होगा equivalent ratio, तो देखो इसको हम option से देखते जाते हैं, तो यहां पर same आना चाहिए, इसका मतलब, तो देखो 3, यहां पर 9 है, तो किस से multiply किए 9 आया, 3 से, तो 3, 3 जा 9, तो नीचे वाले को भी 3 से करना पड़ेगा, तो 3, 4 जा क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा, तो नहीं आया, तो यहां पर कहीं ऐसा दिख रहा है, यह से रहा, तो यह आपका option हो जाएगा, 9 is to 12, next, यहां पर 7 is to 11 and 21 is to dash हमें find करना है, तो देखो 7 is to 11 है, is equal to dash 21 by क्या है, यह जो find करना है, उसको x ले लेते हैं, x को इदर बेज दो, तो x is equal to 20 है रहा, अब इसका multiply 21 के साथ 11 का, and यह जो 7 था नीचे आ जाएगा, 7, 1 जा 7, 7, 3 जा 21, तो 11 का 3 के साथ multiply करोगे, तो क्या आएगा, 33, तो यह आपका option, यह आजाएगा, 33, next है, 7 नमबर का, dash times 6 is 42, यहां पर देखो, किसका 6 time करें, जो हमारे यहां पर 42 आ जाएगा, तो देखो, 36 का करोगे, क्या, नहीं, जादा आ जाएगा, 7 का करो, 7, 6 जा 42, यह, तो आपका answer कौन सा आ जाएगा, यहां पर, बी वाला आ जाएगा, तो 7 times 6 is 42, तो 7, 6 जा 42, next, question number 8, when X is divided between Manu and Kanu, इन दोनों को divide किया, X को divide किया, Manu के बीच and Kanu के बीच, तो Manu के मिला 5, एंड इसको, जो है, Kanu को, क्या मिला, 3 ratio, then Manu gets 50 रूपीज, Manu को कितना रूपीज मिला, 50 रूपीज, then the, find the amount that Kanu gets, तो पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर Manu को 50 मिला, X रूपीज, यहाँ पर हमें X रूपीज को divide करना था, तो X, और इसको मिला इनको 50, ठीके, तो इस तरह पहले हम Manu को find करेंगे, X find कर लेंगे, X के बाद हम इसको find कर लेंगे, तो देखो, सबसे पहले इन दोनों का ratio कितना होगा, 8, 5 into 3, 8 part होंगे, 8 part में से Manu को कितना मिल रहा है, यहाँ पर, 5 part, फर्स्ट वाला Manu को, ठीके, कितने में से, X में से, तो X into हो जाएगा, is equal to Manu को total मिल कितना रहा है, जब 5, मतलब 5 part करेंगे, 8 में से, तो 50 रूपीज, ठीके, तो X is equal to हो जाएगा, इसका multiply कर दो, 50 into 8 हो जाएगा, यह multiply में है, तो divide में, now 5, 5, 10, जा क्या हो जाएगा, 50, तो 80 into क्या हो जाएगा, 10, that is 80, तो X का value कितना है, 80, तो X 80 रूपे से हमें divide करना था, जिस में से Manu को 50 मिला, तो and जो कनू को कितना मिचलेगा, 80 में से आप 50 को subtract कर दो, बचा 30, यह मिलेगा कनू को, तो answer आजाएगा, यहाँ पर, 30 B वाला option, next question देखते हैं, last question है, question number 4, अगर अभी तक आपने चैनल को नई सब्सक्राइब किये, please first of all subscribe कर लिजिए, and bell icon को press कर लिजिए, question number 4 में लिखा है, if P is to Q and M is to N, then P N is equal to Q M होगा क्या, find कर लिए, P by Q is equal to M by N, cross multiply, तो देखो P into N हो जाएगा, is equal to Q into M, तो ऐसा है क्या, yes, तो यह answer आपका क्या हो जाएगा, true, next question number 2, 7 is to 8, and 8 is to 7 are equal ratios, तो यह 7 is to 8, and 8 is to 7, क्या यह दोनों equal है, नहीं, यह अलग है, यह answer आपका क्या जाएगा, false, next है, 6, 7, 12, 13 are in proportion, क्या यह दोनों proportion में है, तो check करो, तो 6 by 7 लिख दो, is equal to 12 by 13, इनको cut करो, कोई cut नी होगा, और दोनों equal नहीं दिख रहे हैं, तो इसलिए, next है, question number 4, the ratio of 50 rupees to 100 meter is 1 by 2, देखो, एक rupees में दिया गया है, एक meter में दिया गया है, तो दोनों का ratio तो possible ही नहीं है, अगर एक rupees में कम सकम एक पैसे में देता, तो भी हम convert कर सकते थे, तो यह impossible है, तो यह answer आजाएगा, false, next, the ratio of mother's age to daughter's age cannot be 2 is to 5, जो ratio है, वो क्या हो सकता है, mother's age and daughter's age क्या हो सकता है, 2 is to 5 नहीं हो सकता है, यह इन्होंने बोला है, तो ऐसा जरूरी नहीं है, age हो सकता है, और यहाँ पर बोला है, यहाँ पर 2 by 5, तो mother का age अगर आप यहाँ पर 2 है, अगर suppose करें, and daughter का age 5 हो सकता है, नहीं, यह possible नहीं है, mother की age क्या होगी, always greater होगी daughter से, तो यहाँ पर daughter का कम दिया, यहाँ पर mother का कम दिया गया, daughter का ज्यादा, इसलिए यह possible नहीं है, तो यह हमारा answer क्या आजाएगा, true क्योंकि यह भी तो बोल रहा है, possible नहीं है, clear, next, 60 cm, 80 cm, is equal to 90 cm, 120 cm, इन दोनों को हम solve करेंगे, तो इनका answer सेम आना चाहिए, तो 60 by 80, दोनों सब सेम unit है, तो 90 by 120, 120, 0 से 0, 0 से 0, 6 by 8, and 9 by 12, इसमें 2 का टेबल जाएगा, 2, 4, 0, 8, and 2, 3, 0, 6, इसमें 3 का, 3, 3, 0, 9, 3, 4, 0, 12, तो 3 by 4 इदर भी आया, और इदर भी क्या आया, 3 by 4, that's why यह क्या होगा, true होगा, दोनों, same ratio आएगा, next question, question number 7, if ram can run 12 km in 3 hours, अगर ram क्या है, 12 km 3 hours में run कर रहा है, then he can run 10 km in 2 hours, तो क्या वो 10 km 2 hours में run कर पाएगा, यह हमको बताना है, तो दोनों का ratio ले लो, ठीक है, यहापे हम क्या कर सकते हैं, 12, यह देखो, 12 km, अगर हिसका हम यहापे उकरें, तो 12 क्या है, divided by 3 लिखो, and 10 divided by 2 लिखो, now, अब इन दोनों को हमें cut कर देना है, अगर इन दोनों का answer same आता है, तो यह क्या होगा, कर सकते हैं, तो देखो, 3, यहापे, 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 इस तरह से, 3, 4, 12, and 2, 5, 15, तो देखो, यह 5, 4 आया, यह 5 आया, तो यह possible नहीं है, यह फिर आप इसका वैसे भी find कर सकते हो, तो पहले, 1 में find कर लो, 1 hour में कितना, तो 3 hours में 12 हो रहा है, तो यहापे, देखो, 1 hour में कितना होगा, तो यहापे, 12 divided by 3, मतलब 4, 4 km, 1 hour में 4 km जा रहा है, तो 2 hour में 10 km कैसे जाएगा, तो 2 hour में ज़्यादा 8 km जाएगा, तो यह answer क्या आजाएगा, आपका, false हो जाएगा, दोनों तरह से चेक करके मैंने बता दिया, next, last question number 8, the simplest form of 24 by 20 is 6 by 7, तो चेक कर लेते हैं यहापे हम, तो दोनों को आपको यहापे कट करना है, ठीक है, यहापे, तो देखो, दोनों 4 से कट होंगे, यहापे 4 शिग्जा, 24 and 4 से बंज़ा 28, तो 6 by 7 answer आ गया, yes, that's why it is a true, ओके, तो यहाँ पे हमारा question number 4 तक complete होता है, पार्ट वन में, अब इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजिए, लाइक कीजिए, क्वेंट कीजिए, तो थैंक्यू, वेरी मैच, मिलते हैं, पार्ट दूनों,